हेलो बच्चों, तो ये वीडियो थ्री है, है ना, इस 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 अध्याय का वीडियो थ्री है। हम लोग क्वेश्चन नंबर वन देख लिए थे, क्वेश्चन नंबर टू देख लिए थे, क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर, ये दो ही बचे हैं, फिर अध्याय खत्म हो जाएगा। देखो क्या दिया है, वक्र y is equal sorry y square बराबर फोर एक्स, वाई अक्ष बोल दिया, y अक्ष के सापेक्ष करने वाले हम लोग, y अक्ष अभी तक दोनों क्वेश्चन में x अक्ष के सापेक्ष किए थे, ये x अक्ष के सापेक्ष किए थे, ठीक है। एवं रेखा क्या दिया है, y is equal to three से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल। कोई बात नहीं, हम लोग को कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग को क्या दिया हुआ है, हम लोग को दिया हुआ है क्या, y square is equal to four x ये दे दिया है, और y अक्ष बोल दिया है, और y is equal to three बोल दिया है। अगर मैं इसका ग्राफ बनाना चाहूं, ग्राफ, और y अक्ष बोल दिया है ना, y अक्ष, तो y अक्ष वाला फॉर्मूला लगने वाला है इसमें। Y अक्ष वाला फॉर्मूला बताऊं आप लोगों को करा चुका हूं, कहाँ है, हाँ ये वाला, ये वाला फॉर्मूला लगने वाला है, ये विथ रिस्पेक्ट टू y रहता है, विथ रिस्पेक्ट टू y रहता है। तो यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं, तो फॉर्मूला क्या लगेगा, यहाँ पर से a से b, a से b, y अक्ष के सापेक्ष है ना, तो ये dy लगता है, तो यहाँ पे फिर x लगता है, तो x की वैल्यू निकालेंगे, ठीक ठीक है भाई, ठीक है, x की वैल्यू आ जाएगी, ये x है, ये y है, ये देखो ये परवलय वाला हो गया, y स्क्वायर बराबर फोर एक्स, तो यहाँ पे घात एक किसकी है, एक की घात है, सॉरी x की घात एक है, घात एक किसका है, x का, तो x के तरफ मुंह खोलेगा, x के तरफ मुंह खोलेगा, बिना कुछ सोचे समझे x की तरफ मुंह खोल दो। परवलय है भाई, ये ग्यारहवीं में पढ़े हैं, ये परवलय, ये एकदम ऐसा बनता है ना, ये एकदम ऐसा बनता है, ये ऐसा पूरा एक परफेक्ट कर्व बनता है, है ना। फिर क्या है, y is equal to three, यहाँ पे ध्यान से देखो, ये y is equal to zero है, यहाँ y is equal to one, y is equal to two, y is equal to three, तो y is equal to three से एक लाइन बनेगा, ये ये हो गया y is equal to three, ठीक है, ये हो गया y is equal to three का रेखा हो गया, और ये परवलय क्या है, y स्क्वायर, ये वाला y square is equal to four x. अब y एक्सिस में देखना है, तो आप लोग मेरे को बताओ किस क्षेत्र, किस क्षेत्र को हम लोग शेडेड करूं, किसका क्षेत्रफल आप लोग को निकालना है। तो ध्यान से देखो, अगर मैं अगर मैं इसका निकालूं, ध्यान से देखते रहना ना मैं जो बोल रहा हूं उसको, अगर मैं यहां से लेकर इसका निकालूं, ये इसका इसका, तो देखो यहां पर से ये वक्र यूज हो गया, ये किसका लाइन है, y is equal to four x का, और यहां पे y is equal to three भी यूज हो गया, मतलब जो हम लोग को दिया हुआ है वक्र और रेखा दोनों यूज हो गया। लेकिन मैं बोला था वो क्लोज्ड होना चाहिए, तो ओपन है, खुला है, खुला, बंद नहीं है। बंद ये होता है, ये बंद है, ये बंद है, ये बंद है। अब इसको मैं ऐसे कर दूं तो ये तो खुला हो गया ना, इसको मैं ऐसे कर दूं तो ये तो खुला हो गया, खुला नहीं होना चाहिए, बंद होना चाहिए, क्लोज्ड, क्लोज्ड, तो ये तो नहीं हो पाएगा, ये तो नहीं हो पाएगा। तो ध्यान से बस देखते रहना।
ये तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो कहाँ पे का देखना है, y अक्ष भी बोला है, तो सबसे पहले देखो जो अक्ष बोला है ना उसको घेर लेते हैं। ये y अक्ष बोला है और ये देखो ये क्या है, y is equal to three है, और ये वाला देखो ये वक्र है। तो मेरा दिया हुआ दिया हुआ वक्र और रेखा टच हो गया, टच हो गया और ये बंद लूप हो गया, क्लोज्ड लूप। तो मेरे को जो एरिया निकालना है, मुझे जो एरिया निकालना है वो इसका निकालना है, इसका इसका निकालना है, ठीक है। ये जीरो है, ये क्या है, ये वाली लाइन क्या है, थ्री है, तो ये थ्री है, ठीक है। अब इसमें कैसा वाला लगता है, रेक्टेंगुलर, ऐसा वाला लगेगा, ऐसा वाला, ये ऐसा वाला लगेगा। ध्यान से देखना, पहले वीडियो में बताया हूँ, क्योंकि y के सापेक्ष कर रहे हैं, y के सापेक्ष ऐसा लगता है। Y के सापेक्ष बताऊं कहाँ है, ये देखो y के सापेक्ष ऐसा लेटा हुआ रखता है, है ना। क्लियर है क्या? चलो ये हो गया। तब ये हो गया तो यहाँ पे x की वैल्यू हम लोग रख देंगे। चलो सर रख देते हैं, x की वैल्यू रखेंगे तो x की वैल्यू यहीं से निकालेंगे। तो ठीक है, x की वैल्यू निकाल लेते हैं ना। हम लोग को क्या गिवन है, आ, हम लोग को गिवन है, यहीं पे कर देता हूँ। हम लोग को क्या गिवन है, y square is equal to four x. तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू चार को इधर कर देता हूँ तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, y स्क्वायर बाई चार। अब इसकी वैल्यू को इसमें पुट कर देते हैं ना, i is equal to यहां से लेकर यहां तक पूरा जाना है, जीरो से तीन। अभी तक हम लोग ऐसे करते हुए जा रहे थे, ऐसे करते हुए जा रहे थे, तो जीरो से कहां जाना है, ये x अक्ष डिसाइड कर रहा था, अब y अक्ष डिसाइड करेगा, ठीक है। तो जीरो से तीन जाना है क्योंकि y के सापेक्ष कर रहे हैं, जीरो से तीन। अब x, x की वैल्यू क्या है, y square by four d y. अब कांस्टेंट को बाहर निकाल लेता हूं, कांस्टेंट को बाहर निकाला मैं, एक बटा चार को बाहर निकाल लिया तो क्या बचा, जीरो से तीन वाई स्क्वायर डी वाई। अब वाई स्क्वायर का तो बेहतरीन है, हम लोग को मालूम है एक्स की पावर एन वाला फॉर्मूला, ठीक है। तो ये लगा देंगे i is equal to one by four. ये फॉर्मूला कई बार बता चुका हूं क्या होता है, वहां पे x के सापेक्ष था करके x, x की power n plus one upon n plus one था, यहाँ पे y के सापेक्ष है तो y की power n plus one upon n plus one होगा, तो क्या हो जाएगा, y की power n plus one, n क्या है दो, तो two plus one upon two plus one, और यहाँ पे लिमिट है जीरो से तीन। तो यहाँ पे ये आया। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे सिंपली i एक बटा चार, एक बटा चार y की घात दो धन एक, दो धन एक, कैलकुलेटर उठाओ, बहुत ज्यादा मुश्किल है जोड़ना, तो y की घात तीन बटा तीन आया और लिमिट क्या है जीरो से थ्री, जीरो टू थ्री है। ओके, यहाँ पे है i is equal to one by चार और ये एक बटा तीन को मैं बाहर कर दिया तो ये यहाँ पे आ गया। अब क्या बचा, y की घात तीन जीरो टू थ्री। अब ध्यान से देखने वाली बात क्या है कि मैं अभी y के रिस्पेक्ट में कर रहा हूं, y के रिस्पेक्ट में कर रहा हूं, तो अपर लिमिट और लोअर लिमिट ना y में रखूंगा, y में। जब मैं x के रिस्पेक्ट में करता हूं, यहां पे ध्यान से देखो, जब मैं x के रिस्पेक्ट में कर रहा था, जब मैं x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहा था, जब मैं x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहा था तो देखना अपर लिमिट और लोअर लिमिट जहां जहां पे भी x है ना वहां वहां पे रखता था। क्यों x की जगह रखता था? क्योंकि x के सापेक्ष कर रहा हूं। यहां पे अभी मैं क्या कर रहा हूं, y के सापेक्ष कर रहा हूं। कौन बताता है कि x के सापेक्ष है कि y के सापेक्ष है? ये बताता है। Dx है तो x के सापेक्ष, dy है तो y के सापेक्ष। यहां dy है मतलब y के सापेक्ष कर रहा हूं, मतलब y में अपर लिमिट और लोअर लिमिट को पुट करूंगा। तो ये क्या हो जाएगा, I is equal to एक बटा चार तिया बारह हो जाएगा। अपर लिमिट पुट करूंगा तीन की घात तीन माइनस लोअर लिमिट पुट करूंगा y की जगह में तो जीरो की घात तीन। अब यहां पे अगर आप लोग ध्यान से देख पा रहे होगे तो आंसर मेरा आ गया एक बटा बारह, एक बटा बारह गुणा तीन तिया, आ, तीन दूनी है ना, यहाँ पे तीन तिया होगा क्या, हाँ यहाँ पे क्यूब है, तो y की घात तीन क्या होगा, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस माइनस जीरो, सत्ताईस माइनस जीरो, तो i कितना आया, आ सत्ताईस बटा बारह। तीन से काटू क्या इसको, तीन से काटू, तीन निया सत्ताईस, आ तीन निया सत्ताईस, तीन चौक बारह, वर्ग इकाई, वर्ग इकाई, ये वर्ग इकाई, ये नहीं आएगा भाई, ये वर्ग इकाई आ गया। इकाई को अच्छे से लिख देता हूं, थोड़ा सा वर्ग इकाई को अच्छे से लिख देता हूं, ये हो गया वर्ग, वर्ग इकाई, ये हो गया यार आंसर, ये हो गया। ये बताओ ये क्वेश्चन समझ में आया क्या, ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया क्या, ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया? तो ये ऐसा बनता है, ये ऐसा बनता है बोला। तो कब अपर लिमिट और लोअर लिमिट कब y में पुट करना है, कब x में पुट करना है, ये आप लोग को आना चाहिए। तो ध्यान से देखो, अगर मैं ऐसा बता दिया तो dy दिया है, dy दिया है, और ऐसा मैं क्वेश्चन दे दिया, ऐसा मैं क्वेश्चन दे दिया one plus x plus y, ये जीरो और वन दे दिया मैं। अब y के सापेक्ष है, y के सापेक्ष है, तो y में अपर लिमिट पुट करेंगे, y में अपर लिमिट पुट करेंगे, तो ये ऐसी रहने दो है वन, x ऐसी रहने दो, y में अपर लिमिट पुट करूंगा y में, तो y की जगह एक माइनस माइनस, अब लोअर लिमिट y में पुट करूंगा, एक को ऐसी रहने दो, x को ऐसी रहने दो, y में पुट करूंगा जीरो। तो अगर dy रहा तो, अगर dx होता, dx होता तो x की जगह में पुट करते, dx होता तो x की जगह में हम लोग अपर लिमिट और लोअर लिमिट को पुट करते, फिर उसमें y का कोई रोल नहीं था, समझ गए। तो ऐसे हम लोग, ऐसे हम लोग लिमिट पुट करते हैं और ऐसे हम लोग बनाते हैं। अब क्वेश्चन चार को देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात कर रहा हूं जहां पे दो दो परवलय दिया है, जहां पे दो दो परवलय दिया है, इसको देखो क्या करते हैं। दो परवलय y बराबर एक्स स्क्वायर एवं y स्क्वायर बराबर x से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो ध्यान से देखना, ध्यान से देखना मेरी बात, ध्यान से बस देखना। आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले तो ग्राफ बना लेना है। क्या दिया है, y is equal to x square और y square is equal to x। चलो ग्राफ बना लेते हैं, चलो ग्राफ बना लूं ये सर, चलो ये ग्राफ बना लेते हैं, ये ग्राफ बनाया मैं, ध्यान से देखना, बस ध्यान से देखते रहना, नजर इधर उधर मत करना। लास्ट क्वेश्चन है, छह नंबर दे के जाएगा। देखो परवलय जब कभी भी आता है तो देखो, जब कभी भी x और y दे दिया और किसी में स्क्वायर है तो परवलय का होता है। तो यहाँ पे दिया है y is equal to x square, परवलय है, घात किसमें एक है, y में, तो y के तरफ मुंह खुलेगा, y के तरफ मुंह खुलेगा तो ये ऐसा करके बनेगा, y की तरफ मुंह खुला। अब यहाँ y स्क्वायर बराबर x है, घात किसकी एक है, x की, तो x की तरफ मुंह खुलेगा तो ये x की तरफ मुंह खुला, x की तरफ मुंह खुला, ये x की तरफ मुंह खुलेगा, x की तरफ मुंह खुला। ये वाला किसका है, y is equal to x square है, और ये क्या है, y square is equal to x। तो हम लोग को बताओ कौन सा कॉमन रीजन हम लोग, कौन सा कॉमन रीजन का एरिया हम लोग फाइंड करने वाले हैं, कौन सा, मैं बताऊं, ये वाला, ये वाला देख लो, ये वाला, यही कॉमन है, यही कॉमन है। और किसके सापेक्ष बोला है, कुछ नहीं बोला है तो हमारी मर्जी, चाहे x लगाए चाहे y लगाए। तो मैं लगा रहा हूं x के सापेक्ष, x के सापेक्ष, ये ये x के सापेक्ष लगाया मैं। तो ये वाला बिंदु मेरे को मालूम है, अब दो आ गया, दो आ गया, दो, दो क्या, दो परवलय आ गया। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स क्या होगा, जीरो कॉमा जीरो, ठीक है, दो आ गया। इस बिंदु, ये बिंदु और ये बिंदु मेरे को पता होना चाहिए। देखो इससे पहले वाले भी क्वेश्चन में कहां से कहां तक ले जाना है इसको, ये आयात को ये मालूम रहता था, जीरो से तीन तक ले जाना है, ठीक है। और इससे पहले भी मालूम था जीरो से फोर तक ले जाना है, लेकिन अभी कहां तक ले जाना है हम लोग को, जीरो से लेकर यहां तक ले जाना है। पर इसकी तो वैल्यू मालूम नहीं है ना, इससे पहले वाले केस में मालूम थी इस पॉइंट की वैल्यू और इस पॉइंट की वैल्यू मालूम थी, तो मेरे को मालूम था जीरो से तीन तक ले जाना है। अभी मेरे को इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ले जाना है, मालूम है, लेकिन इस पॉइंट की वैल्यू नहीं मालूम है, इस पॉइंट की वैल्यू नहीं मालूम है, इस पॉइंट की वैल्यू नहीं मालूम है। क्लियर है? तब कैसे करेंगे, इस पॉइंट की वैल्यू निकालेंगे, तो इस पॉइंट की वैल्यू निकालेंगे। तो हमारा जो क्या रहता है, जो हमारा निर्देशांक होता है वो x कॉमा वाई होता है, x कॉमा वाई। तो हम लोग यहाँ पे निकालने वाले हैं। तो देखो इन दोनों की मदद से मैं निकालता हूँ। क्या दिया हुआ है, y is equal to x square, y square is equal to x। ये समीकरण एक, समीकरण दो। X और y की वैल्यू चाहिए मेरे को, ध्यान से देखते रहना बस, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं, आ, मैं क्या किया, ये जो y की वैल्यू है इसमें पुट कर रहा हूं, y की वैल्यू क्या है इसमें पुट कर रहा हूं। समीकरण एक से समीकरण एक के y की वैल्यू को समीकरण दो में पुट कर रहा हूं। तो y की वैल्यू है एक्स स्क्वायर, तो y की जगह मैं एक्स स्क्वायर लिख दिया और ये घात में square is equal to x. तो क्या हो जाएगा, x की power four is equal to x. ऐसे ऐसे करके काटना नहीं, x को इधर लेके आओ, x की घात फोर माइनस एक्स बराबर जीरो, x कॉमन निकाल दूंगा तो x की घात तीन माइनस एक बराबर जीरो, समझ गए, यही होगा। हाँ, तो एक x बराबर जीरो हो जाएगा, इक्वेट कर लिया, और ये x की घात तीन minus one is equal to zero, तो x की घात तीन इज इक्वल टू वन, तो x यहाँ पे आएगा वन। मेरे को दो ही अभी मतलब है, तो यहाँ पे दो मेरे को बस चाहिए, ये आ गया। ध्यान से देखते रहना बस। तो जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो y की वैल्यू क्या आएगी? X की वैल्यू ज़ीरो आई, x की वैल्यू ज़ीरो आई तो y की वैल्यू वन आई। तो देखो x की वैल्यू, सॉरी x की वैल्यू ज़ीरो और x की वैल्यू वन आई। तो देखो ध्यान से देखो, जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो y की वैल्यू क्या आएगी? X की वैल्यू किसी में भी पुट कर दो, समीकरण एक में पुट करता हूं। तो यहाँ पे x की वैल्यू ज़ीरो पुट किया तो y बराबर ज़ीरो आएगा। जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो y की वैल्यू भी ज़ीरो है। ये देखो, जब ये पहला वाला x होता है, ये पहला वाला x होता है और यहाँ पे वाला y होता है। जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो y की वैल्यू भी ज़ीरो है। अभी हमने निकाल के बताया। X की वैल्यू जब वन है, x की वैल्यू जब वन है, x की वैल्यू जब वन है तो y की वैल्यू क्या आएगी? कहीं पे भी रख दो, कहीं पे भी रख दो, यहाँ पे रख दो तो y की वैल्यू क्या आएगी? तो y बराबर एक का स्क्वायर, एक का स्क्वायर एक होता है, तो y की वैल्यू भी वन आएगी। ये यहाँ पे की बात किया मैं, जब x की वैल्यू वन है तो y की वैल्यू भी वन आएगी, मतलब इस पॉइंट की वैल्यू जो होगी एक कॉमा एक होगी, इस पॉइंट की वैल्यू एक कॉमा एक होगी। तो ऐसे करके निकालते हैं, तो देख लो इस पॉइंट की वैल्यू निकालना है तो आप लोग किसी का भी वैल्यू किसी में भी रख दो। तो मैं क्या किया, इस y का वैल्यू इसमें रख दिया और यहाँ से x की वैल्यू निकाल ली। फिर मैं क्या किया, जब x का वैल्यू जीरो है तो y की वैल्यू क्या मिल रहा है ये देखा, और x का वैल्यू वन है तो y का वैल्यू क्या मिल रहा है ये देखा। तो इस पॉइंट का मान आ गया। अब अब क्या करना है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मेरा क्या है, आयात है ये ये। अब देखो ध्यान से देखो, ये क्या दोनों परवलय को टच कर रहा है, दोनों परवलय टच कर रहा है। देखो यहां से आएगा, ये पहला परवलय टच हो गया और ये दूसरा परवलय भी टच हो गया, दूसरा परवलय भी टच हो गया, और ये बंद है, क्लोज्ड है, खुला नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग तो समझ गए। तो ठीक है, अब क्या करते हैं, देखो फॉर्मूला x के, x के सापेक्ष हम लोग कर रहे हैं, x के सापेक्ष ये होता है a से b, x के सापेक्ष मतलब dx और ये y। अब यहाँ पे दो दो परवलय है, दो दो परवलय है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करोगे, हम लोग को कहां से कहां तक जाना है, जीरो से एक तक, जीरो से एक तक, तो जीरो से एक, ठीक है, जीरो से एक तक। पहले परवलय वन लिखेंगे। परवलय वन क्या है, हम लोग को किसकी वैल्यू चाहिए, y की वैल्यू चाहिए। तो ये परवलय वन है, ऊपर वाला को मैं परवलय वन माना, ऊपर वाले को मैं परवलय वन माना, और ये जो नीचे वाला है ये वाला, इसको परवलय टू माना। तो यहाँ पे परवलय वन में हम लोग को क्या चाहिए, y की वैल्यू। तो परवलय वन से y की वैल्यू क्या आने वाली है, परवलय वन से y की वैल्यू, परवलय वन, परवलय वन क्या है, y square is equal to x. तो परवलय वन से y की वैल्यू क्या आने वाली है, प्लस माइनस रूट एक्स, ठीक है। हम लोग क्या पहले चतुर्थांश में तो y की वैल्यू पॉजिटिव लेंगे, मतलब रूट एक्स लेंगे। तो ये परवलय वन आ गया, परवलय वन रूट एक्स आया, माइनस माइनस करेंगे परवलय टू, ये परवलय टू है, ये परवलय टू, इस परवलय टू का y की वैल्यू देखेंगे, y की वैल्यू तो ये क्लियर है, y is equal to x square, y is equal to x square, ये एक्स स्क्वायर डी एक्स। अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे, अब इसका इंटीग्रेशन आप खुद करोगे, इसका इंटीग्रेशन आप खुद करोगे। इसको आप लोग ऐसे लिखना, Zero to one x की power one by two minus x square d x, जो भी आएगा वर्ग इकाई में आंसर आएगा। तो ये चार क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताया, चार क्वेश्चन कर लो, फोड़ के आ जाओगे। बस ये दो परवलय वाला कंसेप्ट को ध्यान में रखना। अब मैं जितना भी बात बोला हूं ना उसको आपने एक दो बार वीडियो देखो, आप लोग को पक्का समझ में आएगा। तो मिलते हैं बच्चों नए अध्याय में, ये अध्याय खत्म हो गया, ये अध्याय खत्म हो गया। तब तक के लिए बच्चों टाटा बाय बाय, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।